हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल स्वागता है आप सभी का मेरे सुपर लोगी चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं गरम में लड़का लड़की होने के लक्षणों के बारे में हम आपको ऐसे लक्षणों बताएंगे जो की आपक आपको जब फर्स्ट मन्त कतम होता है सेकिंड मन्त से अगर आपको बॉमिटिंग बहुत ज़्यादा होती है यानि कि सेकिंड मन्त से थर्ड मन्त के बीच में अगर आपको बहुत ज़्यादा बॉमिटिंग होती है बहुत ज़्यादा आपको चक्कर आते हैं आपको बहुत महीना चल रहा है तो आपके एड़ी और पंजे में जैसे आप चलते हो एड़ी और पंजे में आपको बहुत जादा दर्द रहता है चलने में आप दर्द करते हैं अचानक सी दर्द करने लग जाते हैं वो और वैसे देखो कि नॉर्मल तो वो कोई दर्द नहीं होता है तो व नीचे से सीधी है और उपर से बिलकुल थोड़ी सी मदब तिर्ची सी जा रही है तो ये एक लड़का होने की ही निसानी मानी जाती है ऐसे इस्तिती में आपने बेटे को कंसिप किया है अगर आपकी लाइन नीचे से तिर्ची और उपर से भी तिर्ची है तो ये एक लड़क आपको फील हुई है तो ये एक लड़की होने का साइन माना जाता है अगले अक्षण की बात करते हैं साथे महीने पर और छटवे महीने पर अगर आपके पैरों की सूजन बहुत जादा बढ़ जाती है यानि की शुरू से अगर आपको चौते महीने से स्वैलिंग रहती है पैरों में और वो छटवे साथे महीने से बहुत जादा बढ़ना शुरू हो जाती है यानि की आप पर चला भी नहीं जाता है इतने मोटे मोटे पैर आपके हो जाते हैं अर्डिलिया भी बारी हो जाती है तो यह लड़का होने का सांइन अगर आपके नावी के नीचे भह जादा दर्द महसूस होता शहता है इस भी वड्याप आपके छलेजा जाने होता है जलन होती है आपको खाने के बाद भी नॉर्मल भी होती रहती है तो ये एक लड़का होने का ही साइन माना जाता है ऐसे इस तिदि में आपने एक बेटे को ही कंसिप किया हुआ है अगर आपके जलन नहीं होती है ना के बराबर होती है और आपके नाभी के नीचे मतलब कोई मुमेंट अलचल फील नहीं होती है तो ये एक लड़का होने की निसानी मानी जाती है ये कुछ लक्षन से तो आपके साथ शियर किये जैसरी